नमस्कार दोस्तों, मीनाक्षी किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पनीर। इसके लिए मैंने 200 ग्राम मटर लिए हैं। इसे मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था और अच्छी तरह से धो दिया है। ये देखिए 200 ग्राम पनीर है हमारा। प्याज है दो बड़ी साइज़ की, टमाटर है कटी हुई। ये देखिए सूखा लाल मिर्च है, जीरा है, हींग है और एक तेज़पत्ता है। ये देखिए इसमें मैंने पेस्ट बनाया है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का और इसमें मैंने साथ में ही गोल की जीरा को भी पीसा। गैस को मैंने ऑन करके कढ़ाई को रख दिया था। कढ़ाई हमारी अच्छी तरह से गर्म हो गई है। अब हम इसमें तेल डालेंगे। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। ये देखिए तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें पनीर को डाल रहे हैं। अब हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे जब तक कि ये लाल ना हो जाए। इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारा पनीर कढ़ाई में सटे नहीं और इसे ज़्यादा फ्राई, डीप फ्राई नहीं करना, हल्का फ्राई ही करना है। इसलिए दो से तीन मिनट तक इसे हम फ्राई करेंगे। हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब हम इसे पानी में निकाल लेंगे। पानी में डालने से क्या होता है कि पनीर हमारा वो काफ़ी सॉफ्ट होता है और ये बहुत टेस्टी बनता है। इस तरह से मैं सारी पनीर को निकाल रही हूँ। ये देखिए पानी में हम कम से कम पाँच मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। देखिए मैंने कढ़ाई को हटा के कुकर को रख दिया था। कुकर हमारी गर्म हो गई है। अब हम इसमें तेल डालते हैं। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। ये देखिए तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें कटोरी में मैंने जो रखा था हींग, तेज़पत्ता और सूखी लाल मिर्च, ये सब हम इसमें डाल रहे हैं और इसे लाल होने देंगे। ये देखिए ये लाल हो गया। अब हम इसमें प्याज डालते हैं। प्याज डालने के साथ साथ मैं इसमें टमाटर भी डाल दूँगी ताकि अच्छे से गल जाए। अब हम इसे लाल होने का इंतज़ार करेंगे। ये देखिए प्याज हमारा अच्छी तरह से लाल हो गया है। अब हम इसमें मटर को डाल देंगे। अब हम मटर को इस तरह से मिला देंगे।
ये देखिए मटर हमारा फ्राई हो गया। अब हम इसमें मसाले को डालेंगे। ये जो मैंने पेस्ट बनाई थी उसे पहले डालेंगे। ये धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। अच्छी तरह से भून लेंगे। हल्की सी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये देखिए पनीर हमारा हो गया है पाँच मिनट। अब हम इसको इस तरह से करके हाथों से निकाल लेंगे। ये देखिए पनीर हमारा कितना सॉफ्ट हुआ है। ये देखिए मैंने पानी से सारे पनीर को निचोड़ के निकाल लिया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट हुआ है। मटर हमारा अच्छी तरह से भून गया है। ये देखिए अब हम इसमें जो पनीर डाले थे वो पानी को हम बर्बाद नहीं करेंगे, उसी पानी का हम ग्रेवी बनाएँगे। ये देखिए ये देखिए एक चम्मच के अंदाज हमने गरम मसाला लिया था और इसे अब हम डाल देंगे। इसे डालने के बाद अब हम इसमें पनीर डाल देंगे, इसे चला देंगे। अब हम कुकर को बंद करेंगे और चार से पाँच सीटी आने तक इसका इंतज़ार करेंगे। गैस का फ्लेम हम हल्का कम ही रखेंगे ताकि मीडियम आंच पे हमारा छोला अच्छा से तैयार हो जाए। ये मटर पनीर हमारा बन के तैयार है। इसे मैंने चार से पाँच सीटी लगाकर बनाया है। ये देखिए, ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगा। अगर आप चाहें तो इसे चावल, पराठा, नान किसी भी चीज़ के साथ खाइए। ये खाने में काफ़ी ही टेस्टी लगेगा और जल्द से बन भी जाता है। अगर हमारा वीडियो दोस्तों पसंद आए तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।